नमस्कार दोस्तों, मैं संजय मग्गू मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर महिला, <clears throat> दोबारा कर रहा हूं, ठीक है दोस्तों, नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। महिला उत्पीड़न की बात करें या महिला, महिलाओं के साथ में दुर्व्यवहार की बात करें या महिलाओं के साथ में अत्याचार की बात करें, इस सब को लेकर के हरियाणा सरकार पूरी तरह एक्शन मोड में है। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहे हैं कि हरियाणा का जींद जिला, मैंने आपके साथ कई वीडियोस पहले भी शेयर किए। हरियाणा के जींद जिले के अंदर जो वहां के पुलिस अधीक्षक थे, जिनका भी हाल ही में ट्रांसफर हो गया, वहां के पुलिस कप्तान पर आरोप लगाए थे जींद की महिला पुलिसकर्मियों ने। जींद की महिला पुलिस कर्मचारियों ने आरोप लगाए थे कि जो उनका पुलिस अधीक्षक है, पुलिस कप्तान हैं, जो आईपीएस अधिकारी हैं, प्रमोटी आईपीएस हैं, आरोप लगाए थे कि पुलिस कप्तान साहब महिला पुलिसकर्मियों पर बुरी नजर रखते हैं। आपको ध्यान होगा एक चिट्ठी वायरल हुई थी, हालांकि वो चिट्ठी भी संदेहास्पद है, उस पर संदेह के घेरे में चिट्ठी भी है, क्योंकि उस चिट्ठी को डालने वाले जो आरोप लगा था कि जींद breakingnews के नाम से कोई Facebook पेज है जिस पर वो सब चलता था, और वहां के पुलिस अधीक्षक ने इस बात को बड़ी गंभीरता से कहा था। जो वहां के निवर्तमान पुलिस अधीक्षक जिनका ट्रांसफर हो चुका है और जो आरोपी थे, जिन पर सारे आरोप लगाए गए थे, उन्होंने कहा था कि ये उनकी छवि को धूमिल करने के लिए है। लेकिन जिस प्रकार का एक्शन हरियाणा सरकार ने लिया है, अगर कहूं मैं पिछले एक सप्ताह के अंदर, जिसकी सरकार से उम्मीद भी की जा रही थी और जो होना भी चाहिए था वो हुआ। आपको बता दें, पूरा वाकया शुरू से बता दें कि जींद जिले के पुलिस अधीक्षक, जो निवर्तमान पुलिस अधीक्षक हैं, जिनका ट्रांसफर हो गया, जिनको वहां से जींद से बदल करके और अंबाला जिले में रेलवे के अंदर भेजा गया है, क्योंकि अब सब कुछ काफ़ी हद तक सामने आ चुका है, वो पुलिस अधीक्षक खुद सामने आ चुके हैं, उनका बयान हो चुका है आईपीएस अधिकारी का, तो इस लिहाज से अब उसके अंदर बहुत ज़्यादा छुपाने वाली बात कोई रही नहीं है। उन पुलिस अधिकारी पर जो आरोप लगाए थे वहाँ की जींद की महिला पुलिसकर्मियों ने, और आरोप लगाए थे कि पुलिस अधीक्षक महिला पुलिसकर्मियों पर गलत नज़र रखते हैं। एक चिट्ठी वायरल हुई थी तीन पेज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, और उसमें कहा गया था महिला पुलिस कर्मचारियों की तरफ से, सात महिला पुलिस कर्मचारियों के उस पर नाम लिखे हुए थे, जिसमें कहा था कि उनके साथ में एक महिला पुलिसकर्मी ने कहा था कि पुलिस अधीक्षक कार्य के कैंप कार्यालय में, यानी कि जो निवास होता है, कैंप कार्यालय बुलाया गया, वहाँ पर महिला एसएचओ ले करके गई और पुलिस अधीक्षक ने उनके साथ में गलत सलूक करने का प्रयास किया, बच करके भाग निकली। बाद में बाहर जा करके उन्होंने महिला एसएचओ को भी और महिला डीएसपी को भी कहा।
शिकायतकर्ता ने जो आरोप लगाया था, शिकायत के अंदर कहा था कि उप पुलिस अधीक्षक यानी डीएसपी और एसएचओ मैडम ने उनसे कहा कि नौकरी के अंदर अगर आपको प्रमोशन लेनी है, आपको अपने आप को बेहतरीन करना है, आपको रुपया कमाना है, तो फिर थोड़े से समझौते करने पड़ते हैं, जो उसका मूल जो बात थी उसके अंदर जो कही गई। खैर, सारा मामला बहुत तेज़ी से बढ़ा। महिला आयोग ने उस पर संज्ञान लिया। महिला आयोग की जो चेयरपर्सन है श्रीमती रेणु भाटिया, उन्होंने पुलिस अधीक्षक जिन पर आरोप लगे थे उनको तलब भी किया, उनके बयान भी दर्ज किए, उनसे बात भी की और कहा भी, महिला आयोग की अध्यक्षा ने भी कहा कि सारे मामले की बड़ी गंभीरता और गहनता से जांच होनी चाहिए। और महिला आयोग के अध्यक्षा रेणु भाटिया ने हरियाणा के डीजीपी और हरियाणा सरकार से कहा था कि जब तक ये जांच ना हो तब तक इन्हें या तो छुट्टी पे भेजा जाए और यहाँ फिर उस जिले से हटा दिया जाए। और सरकार ने उस बात को मानते हुए, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने उस बात को मानते हुए पुलिस अधीक्षक को भी और इसके साथ साथ जो आरोपी एसएचओ थी और आरोपी डीएसपी यानी कि जिन पर आरोप लगाए गए, वो जब तक सामने नहीं होते हैं, जब तक वो सा, साबित नहीं होते, तब तक तो उस, उस बारे में यही कहा जाएगा कि उन पर जो आरोप लगे थे, और अगर वो साबित होते हैं तो उसके बाद की बात बाद में होंगी। और महिला पुलिसकर्मियों के लिए कहा गया कि उनके भी बयान दर्ज किए जाएंगे। हालांकि उस बात की जो जांच की थी फतेहाबाद की एसपी आस्था मोदी ने, और उन्होंने 19 महिला पुलिस कर्मचारियों के बयान भी दर्ज किए। अब उस सारे मामले की जांच दे दी गई है हरियाणा की एडीजीपी ममता सिंह को। ममता सिंह के नेतृत्व में SIT बनाई गई है और SIT के अंदर तीन आईपीएस अधिकारी लिए गए हैं। अब वो SIT दोबारा से जांच करेगी। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि महिला अपराध को लेकर के अगर सरकार का इस प्रकार का सख्त संदेश जनता के बीच ना जाता तो उसका फिर मैसेज कुछ गलत होता। और हरियाणा सरकार ने अगर कहें तो आपको ध्यान होगा कि पिछले दिनों में भी, पिछले समय में भी या पिछले टर्म में भी कई प्रकार के इस प्रकार के आरोप, महिला चाहे वो खिलाड़ी थी, चाहे वो महिला कुश्ती पहलवान थी, उनकी तरफ से कई बड़े नेताओं पर, अधिकारियों पर आरोप लगे थे और उसमें सरकार पर आरोप लगते थे कि सरकार लीपापोती कर रही है। लेकिन इस मामले में जिस प्रकार का एक्शन लिया गया है, सबसे बड़ा एक्शन तो ये हुआ कि उन पुलिस अधीक्षक को वहां से ट्रांसफर कर दिया गया। जो महिला एसएचओ और महिला डीएसपी जिन पर आरोप लगा था उनको भी वहां से ट्रांसफर कर दिया गया। और अब उस मामले की SIT से जांच, जिसके अंदर दो महिला पुलिस अधिकारी, ममता सिंह एडीजीपी एक हरियाणा की सबसे, अगर मैं ये कहूं, कुशल और कुशाग्र महिला पुलिस अधिकारी मानी जाती हैं।
ममता सिंह की क्राइम पर पकड़ जबरदस्त पकड़ मानी जाती है, चाहे वो नूह के दंगे थे और चाहे कई बड़े बड़े मैटर जिनके अंदर की सरकार ममता सिंह पर विश्वास जताती है और उस पर वो खरा उतरती हैं। और अब इस सारे मामले की जांच भी ममता सिंह जी को दी गई है। ममता सिंह के साथ दो आईपीएस अधिकारी और होंगे। और सबसे दोस्तों महत्वपूर्ण बात यह है कि जो विषय हुआ करता है वो हुआ करता है विश्वास का। अगर सरकार के प्रति जनता के बीच, सरकार के कर्मचारियों के बीच, महिलाओं के बीच या जो भी लोग हों जो सरकार के मातहत काम करते हैं, अगर उनके अंदर कहीं अविश्वास की भावना हो और सरकार के मातहत काम करने वाले कर्मचारी अधिकारी नहीं, आम प्रदेश का आम अवाम, प्रदेश की आम जनता, अगर उनके बीच में कहीं अपनी सरकार के प्रति कोई अविश्वास पैदा हो जाए तो फिर अविश्वास की खाई धीरे धीरे बढ़ती है और ये न सूबे के लिए ठीक होता है न समाज के लिए ठीक होता है। और अगर देखें तो हरियाणा सरकार ने इस मामले में जिस प्रकार का संज्ञान लिया है, अगर महिला आयोग की बात करें तो महिला आयोग ने भी स्वतः संज्ञान लिया। अगर सरकार की बात करें तो वो चिट्ठी जो वायरल हुई थी वो सोशल मीडिया पर हुई थी। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने इस मामले में बड़ा स्पष्ट कहा था कि इसकी पूरी गंभीरता से और गहनता से जांच कराई जाएगी। उन्होंने कहा था कि जांच के अंदर जो भी दोषी पाया जाएगा उसको जो माकूल कार्रवाई होगी बख्शा नहीं जाएगा। और आज वो अगर ये कह दे कि वो सब कुछ होता हुआ दिख रहा है, यानी कि पुलिस अधीक्षक का वहाँ से ट्रांसफ़र करके और दूर दूसरी जगह भेजा जाना, वहाँ पर जो आरोपी महिला एसएचओ और महिला डीएसपी थी उनका ट्रांसफ़र किया जाना, मामले की जांच SIT को दिया जाना और अब SIT द्वारा उस पर कार्रवाई शुरू होना। मैं आपको बताता चलूं कि कई पुलिस अधिकारियों और कई कर्मचारियों से जिनमें सेवानिवृत्त भी और जो आजकल ड्यूटीरत लोग हैं उनसे भी मेरी बातचीत हुई थी इस मामले को लेकर के। पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों का जो पुलिस की कार्यशैली को बड़े पास से जानते हैं, उनका कहना था कि इसके अंदर जो होना चाहिए कि जो आरोपी एसपी, एसएचओ और डीएसपी जो भी लोग हैं उनको वहां से हटाया जाना सबसे पहला काम होना चाहिए। तो वो अब होने के बाद में जो मैं आपको बता रहा था कि सरकार के प्रति विश्वास की भावना, तो सरकार ने और हरियाणा पुलिस के आला अधिकारियों ने संदेश दे दिया कि वो किसी भी प्रकार से ना तो आम जन के बीच में और ना कर्मचारी अधिकारियों के बीच में किसी प्रकार का असुरक्षा का या अविश्वास का कोई संदेश छोड़ना चाहते हैं। सारे मामले की जांच के बाद में अगर जब दूध का दूध और पानी का पानी जब सामने आएगा, क्योंकि अपराध महिला विरुद्ध है और महिला अधिकारी जब इसके अंदर SIT चीफ है और महिला अधिकारी इसके अंदर शामिल की गई हैं, तो फिर उम्मीद की जाती है कि जांच भी बहुत पारदर्शिता के साथ में होगी और उसके बाद में जो दोषी होगा उस पर कार्रवाई होगी। सबसे महत्वपूर्ण बात है दोस्तों, ये मैंने आपको वीडियो में पहले भी कहा था कि अगर पुलिस अधीक्षक जो पुलिस के अधिकारी हैं, चाहे वो एसएचओ हैं, डीएसपी हैं, क्योंकि जिन कर्मचारियों ने आरोप लगाए हैं वो सब उनसे आला अधिकारी हैं, वो सब उनके मातहत कर्मचारी थे। अगर कहीं वो आरोप सही है तो फिर ये संदेश ठीक नहीं था और उस पर एक्शन होना ही चाहिए, और एक्शन भी ऐसा होना चाहिए जो नज़ीर बन जाए।
अगर एसएचओ, डीएसपी और एसपी उसके अंदर कहीं इन्वॉल्व थे उस मामले के अंदर, तो फिर उसमें कोई दो राय नहीं कि सख्त और गंभीर एक्शन होता हुआ दिखना चाहिए और होना भी चाहिए। लेकिन अगर कहीं जैसा आरोपी एसपी कह रहे थे और वहां पर एक एफआईआर भी हुई एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चलाने वालों के खिलाफ में, अगर इस सब के पीछे कहीं कोई कॉन्स्पिरेंसी थी, कोई षड्यंत्र था, कोई साजिश थी, तो फिर उसका भी पर्दाफाश होना चाहिए। समाज के सामने वो सारी बात आनी चाहिए कि आखिर इस सब का जिम्मेदार कौन था। अगर कोई षड्यंत्र करता था, षड्यंत्र रचा गया था, कोई साजिश करता था, तो वो भी सामने आनी चाहिए, ताकि खाकी पर जिस प्रकार से खाकी को धूमिल करने का प्रयास किया गया, वो प्रयास या वो जो कोशिश हुई, ऐसे लोगों पर भी अंकुश लगे और अगर कहीं दोषी पुलिस अधिकारी थे तो फिर उन पर भी सख्त एक्शन हो। आपको क्या लगता है कि क्या हरियाणा सरकार ने वहां पर जो अधिकारियों के, यानी कि जो आरोपी अधिकारी हैं, उनके ट्रांसफर और SIT से जांच कराने के बाद में क्या ये संदेश दे दिया है कि वो किसी भी प्रकार के अविश्वास और असुरक्षा की भावना प्रदेश की जनता और कर्मचारियों के बीच नहीं छोड़ना चाहती? आपको क्या लगता है जो वहां के आरोपी एसपी कह रहे थे, आरोपी पुलिस अधीक्षक जो आईपीएस अधिकारी कह रहे थे कि कोई ये षड्यंत्र है, साजिश है, तो आपको क्या इसके अंदर किसी साजिश की बू आती है? और आपको क्या लगता है कि एडीजीपी ममता सिंह और उनकी जो SIT team, special investigation team की जांच के बाद में जो सामने आएगा उससे क्या पूरा न्याय हो पाएगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।